नमस्कार मैं रिजनीश कमार आपका टेक्निकल एक्सपर्ट अडवाइजर आपका इस्टमेंट टेक्नो एक्सपर्ट सेशन में स्वागत करता हूँ आज के इस टेक्नो एक्सपर्ट सेशन में मैं आपको इरिक्षा चार्जर के डिस्प्ले पेरामिटर के बारे में बताऊंगा तो हमारा पहला इंडिकेशन है पावर ओन जब आप charger को main से connect करोगे तो सबसे पहले आपके charger के display पे लिखा आएगा P on जिसका मतलब है कि आपका charger on हो चुका है जो अगला जो indication आपके display पे आएगा IPP मतलब input present तो यह indication यह दर्शाता है कि आपके charger में AC input present है तो जो अगला indication आपकी screen पे आएगा वो है LAB मतलब lead acid battery यह indication यह दर्शाता है कि किस type की battery के लिए यह E-RXA charger applicable है अगला indication जो है वो है battery voltage मतलब BU यह आपके battery की voltage को दर्शाता है अगला indication जो आपकी display पे आएगा वो है BC मतलब battery current यह indication आपकी battery के current को दर्शाता है अगला indication जो आपकी display पे आएगा वो है C on मतलब के charging on यह indication यह दर्शाता है कि आपके connection proper है वो charging on हो चुकी है अगला indication जो आपकी display पे आएगा वो है percentage indication पहला indication है L25 यह इस चीज को indicate करता है कि आपकी battery की capacity 25% से कम है तो अगला indication है 25P यह इस चीज को indicate करता है कि आपकी battery 25% से चार्ज हो चुकी है और अगला indication है 50P यह इस चीज को indicate करता है कि आपकी battery 50% से चार्ज हो चुकी है अगला इंडिकेशन जो आपकी डिस्पले पे आएगा वो है 95P, यह इस चीज को इंडिकेट करता है कि आपकी बैटरी 95% चाइर्ज हो चुकी है अगला इंडिकेशन जो आपकी डिस्प्ले पे आएगा वो है BOC मतलब boost charging ये इंडिकेशन इस बात को दिर्शाता है कि आपका charger full rated current के साथ समाने स्थिति में चल रहा है अगला इंडिकेशन जो आपकी डिस्प्ले पे आएगा वो है FLC मतलब के floor charging जैसे ही बैटरी की capacity maximum rated voltage पर पहुंचती है तो charging current कम होना शुरू हो जाएगा ये इंडिकेशन आपको डिस्प्ले पे तब दिखाई देगा जब आपकी बैटरी की voltage 57 volt DC से 58 volt DC के नीची चले जाएगी अगला इंडिकेशन जो आपकी डिस्प्ले पे आएगा वो है BCD मतलब के battery charge float charging इंडिकेशन के बाद current कम होना शुरू हो जाएगा और जब जै current 0.5 ampere DC से नीचे चला जाएगा तो आपके पंक्खे के साथ charging बंद हो जाएगी उसके बाद आपकी charger की screen पे PCD लिखा आएगा जै इस चीज को दर्शाता है कि आपकी battery fully charge हो चुकी है आशा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके बहुत काम आएगी आज के इस टेक्नो एक्सपर्ट सेशन में हमारे साथ जोड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें